Hello students, how are you? कैसे हैं आप लोग? चलिए आज हम कर रहे हैं छोटी से इमली। कौन सा स्वर कर रहे हैं हम? छोटी से इमली खट्टी मीठी। ठीक है, तो स्टार्ट करें। अच्छा, ये किसके, ये किसका पिक्चर है? छोटी सी इमली खट्टी मीठी। और अब हम क्या करेंगे? डॉट्स पे राइट करेंगे। छोटी सी इमली खट्टी मीठी। देखिए कैसे राइट करते हैं। पहले छोटी सी standing line, then half circle, again half circle and then इसकी क्या करेंगे? टेल निकाल देंगे। छोटी सी इमली खट्टी मीठी। देखिए वापस बताते हैं मैम आपको। छोटी सी standing line, then half circle, then इधर की साइड टर्न करेंगे और इधर की साइड अपन हाफ सर्कल बनाएंगे, हाफ सर्कल, और इसकी क्या करी? टेल निकाल दी। छोटी सी इमली खट्टी मीठी। कैसे राइट करेंगे? पहले अपन छोटी सी standing line, then half circle. इन दो लाइनों के अंदर ही, इन दो लाइनों के बीच में ही हमारे को क्या लगाना है? एक छोटी सी स्टैंडिंग लाइन बनानी है और एक हाफ सर्कल बनाना है। Then नीचे दो लाइंस हैं, उसके अंदर ये जो दो ब्लैक लाइंस है, इसके अंदर हमें हाफ सर्कल बनाना है और then tell बनानी है। छोटी सी इमली रात को जा, छोटी सी इमली रात को जाके नहीं, छोटी सी इमली खट्टी मीठी। रात को कौन जागता है? उल्लू। छोटी सी इमली खट्टी मीठी। Standing line, half circle, again half circle और इसकी क्या करी? टेल निकाल दी। छोटी सी इमली खट्टी मीठी। Standing line, half circle, again half circle और इसकी क्या करी? टेल निकाल दी। छोटी सी इमली खट्टी मीठी। Standing line, half circle, again half circle और इसकी क्या करी? टेल निकाल दी। छोटी सी इमली खट्टी मीठी। Standing line, half circle, again half circle और इसकी क्या करी? टेल निकाल दी। छोटी सी इमली खट्टी मीठी। Standing line, half circle, again half circle और इसकी क्या करी? टेल निकाल दी। छोटी सी इमली खट्टी मीठी।
Standing line, half circle, again half circle और then इसकी टेल निकाल दी। छोटी सी इमली खट्टी मीठी। Standing line, half circle, again half circle और इसकी क्या करी, टेल निकाल दी। छोटी सी इमली खट्टी मीठी। Standing line, half circle, again half circle और इसकी क्या करी, टेल निकाल दी। छोटी सी इमली खट्टी मीठी। Standing line, half circle, again half circle और टेल निकाल दी। छोटी सी इमली खट्टी मीठी। तो चलिए अब आप भी ऐसे ही मम्मा को बोलना, वो आपको पिक्चर बना के देंगी और डॉट्स लगा के देंगी और ये छोटी सी इमली राइट करने के लिए देंगी और आप ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल स्पीक कर कर के ही राइट करना, ओके? और अच्छे से राइट करना। चलिए बाय बाय।